तो है लो दस्तो मैं हूं टेक इंफ लंग सो आज की इस वीडियो में में बात करूंगा कैसे आप one plus note two में या आप कीसी भी one plus में आप screen record कैसे करें और बहुस्त लोग का यह problem आ रही है कि screen record करने के बाद उनको internal sound नहीं आ रही है और उनके voice भी नहीं आ रही है साथी साल इस video में बात करेंगे कि कैसे record करें और problem जो भी यह उसमें हम fix करेंगे आपको बताएंगे कैसे क्या करना So let's start सबसे पहले मैं जाओंगा अपने recording system में और मैं open करूँगा और मैं कुछ आपको setting बताओंगा जैसे कि internal audio मेंने select किया है और video orientation मेरा auto ही रहेगा तो यहां पर beat rate आपको जो है आपको 16 Mbps ही रखे अगर आपका 4GB है तो आप 8 Mbps ही रखे बट मेरा 8GB है तो मैं 16 Mbps per second रखोंगा यहां पर number of frames यहां पर 30 आप रखे सबसे best suitable है इसकी बावarent में आपको देखाऊंगा आपको एक sample record करक रिक 그리고 करने के पार सांड आ रही है या नहीं अगर आएगी तो समझिए कि यह सही है नहीं आरे तो मैं आपको बताऊंगा के से सब्सक्सार्ब से पहले काने है एक करने के लिए मैं जाओंगा फिर से रिकार्ड करने को में स्टार्ट प्लिक्र यहां पर जायु करगां सो में एक इंटर्नल वीडियो का लिए संडि करूँगा हrowsगा सु इसक में कोई सागी रिंडम जैसे कि सौंग बजाऊंगा के बास सेww आप कोई से दिए मिनले सु करने केपए हैं है के अपवाज आ रही है तो मैं पास करने के वास रहा है और बहुतव करने को पर नहीं है या नहीं सो लेट इस्टार्ड आइज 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 देख सकते हैं कि मुझे साउंड नहीं आ रही है सांड नहीं आ रही है इसका मतलब कुछ प्राब्लम है सो प्राब्लम को फिक्स करने के लिए सब-स-पहले मुझेज से चैटिंग में जाना होगा और सटिंग कर जाने के बाद से मुझे एप में जाना होगा पेड़ जाना होगा & एप लिस्ट में जाने के बाद से पिर आप देख सकते हैं यहां पर 3.Line पर जाकर एक वासरубли सिस्टम पर करना यहां पर मैं से कुलोज करूंगा क्लो Ifuk करने का बात है और फीर से में एक रिकार्ड करूँ का आपको और मैं देखाऊंगा कौ आपको आवाज आ रही इनी तर सबसे पहले मैं फीर से ओर record वे क्लिक करकर चाप्ट करूंगा आफ़ी मने आपको देखाऊंगा कि आवाज आ रही है कि नहीं सो यहां पर देख सकते हैं मैं इस इस को चलाओंगय से करता हो झावाज को से यहां पर आप यहां देख सकते हैं कि मुझे आवाज आ रही है रिकॉर्ड करने के बाद अपको बताऊंगा कि आप बोल भी सकते हैं साथ में आप वाइस भी आएगी और इंटरनल साउंड भी आएगी तो इसके लिए हम फिर से क्या करेंगे फिर से मैं रिकॉर्ड के सेस्टिंग में जाऊंगा और सेटिंग में जाने के बाद और यूजा मैं माइक्रोफोन भी चाहिए जो मैं बोलूँगा वो भी आवाज आएगी और जो साउंड आएगी इंटरनल सांड वो भी आएगा तो यहां पर मैं आपको यह सेलेक्ट करके एक एक जांपल और सोर करा देता हूं और फिर से मैं इसको रिकॉर्ड कर देता हूं रिकॉर्ड करने वाइस भी वह भी आगी आपको अपके साथ सो इसको फिर से श्टप करूँगा और फिर समय इसको पास करकर इसको सेफ करके वीडियो को मैं से आप फिर समय आपको सुनाओंगा कि आवाज आ रही है या नि जाने के बाद से फिर साब यहां सुन सकते है मैं प्ले करूंगा यहां पर आप देख सकते हैं कि बहुत से यूसफूल है और मैंने प्रॉब्लम भी फिक्स कर दिया बहुत से लोग को यह प्रॉब्लम आ रही थी कि रिकॉर्ड करने के बाद उनको वाइस नहीं आ रही थी सो इस वीडियो मैंने आपको पर्मिशन दे दिया माइक्रोफोन का सो यह प्रॉब्लम सौलब हो गया आप भी इस तरफ की सेटिंग कर सकते हैं और अपना ओडियो रिकॉर्ड भी ला सकते हैं सो थाइंक्यू पर वाचिंग प्लीज सब्सक्राइब एंड लाइक